चतरपुर शेर के कोपवाली थाना शेत्रांत्रगत पठापो रोड़ पर रहने वाले एक 11 वरसी बालक पठापी की चपेट में आकर घैल हो गया। बताये गया है कि पठापर रोड पर रहने वाले पुषपेंदर रियादव का ग्यारा वर्षी पुत्र अंशियादव खेत पर गया हुआ था जहां उसे एक देशी पठाका दिखा इसी पठाके को लेकर वह घर आया और घर के बाहर जलाने का प्रयास कर रहा था आग लगाने पठाका नहीं जला तो अंशियादव ने पठाके को हाथ में उठा लिया और इसी वक्त पठाका बलास्ट हो गया पठाका पटने के कारण अंश का हाथ बुरी तरह से जख्मी हुआ है उसके सीधे हाथ का अंगूटा हतेली से अलग हो गया गठने के बाद बच्ची को जलस पटागा तो यह लिया है को हमने जब कि मना किया तुन ही नहीं माना इसके बार हम बग गए तो फिर आया तो इसने पोरा वहां पकड़ा इसकी जाना आग नहीं लेगी है लेकर वह उसमें आग लगी ती ओवो एक दम से घर रहा है यह जो नदी बढ़े बादे पटाका होती ह अब बुलिट के दीवानों के लिए मार्केट में आ गई है एक नई संशेशन बुलिट नेक्स्ट जनरेशन न्यू स्टेंडर्ड 350 सिर्फ एक लाग तेहत्तर जार रुपई से स्टार्ट आपकी नई बुलिट 350 आकर्शक माईलेज और आध्वनिक स्विधाउं से लैस ये है नेक्स्ट जनरेशन की नई बुलिट 350 अगर आप हैं रफ्तार की दीवाने तो आज ही आए और ले जाएए न्यू स्टेंडर्ड 350 सिर्फ एक टीस हजार रुपई के डाउन पेमेंट पर आज ही आए हमारे शोरू और ले जाएए अपनी नई बुलिट हमार पता है क्लासिक वीज सागर रूप छतर अधिक जानकारी के लिए कॉल करें 6264 454031